तो दोस्तों सुनने में आया कि अमेरिका की अकड़ निकल गई है, अमेरिका ने भारतीयों का दिल जीत लिया है, अमेरिका ने दिवाली का गिफ्ट दिया है।
चुप, बिल्कुल चुप।
वैसे मजाक खत्म हो गया है। अब मैं आपको बताता हूं कि एक्चुअली अमेरिका से रिलेटेड कौन सी खबर निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि तेजस मार्क टू के लिए स्पेशली बात की जा रही है कि अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक अपने F414 इंजन को, जो कि हम लोग तेजस मार्क टू के साथ इस्तेमाल करने वाले हैं, उन्हें भारत में बनाने के लिए तैयार है और इसको लेकर कोई एमओयू साइन हुआ है, जिसके जरिए किसी एक भारतीय कंपनी के साथ मिलकर एक कंसोर्टियम बनाकर बिल्कुल ब्रह्मोस एरोस्पेस की तरह भारत में इनका मैन्युफैक्चरिंग करेगी और साथ ही साथ 100% ToT भी शेयर करेगी। अब ये खबर निकल कर आई है मधुसूदन राव सर की तरफ से, जिनके बारे में मैंने आपको कल बताया था कि वो प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं तेजस मार्क टू के, और उन्हीं की रेफरेंस के आधार पर मैंने कल की वीडियो बनाकर आपको बताई थी कि तेजस मार्क टू जो उसका मेन प्रोग्राम था वो एक साल डिले हो चुका है। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह रहेगी कि हम लोग तब तक 75% से जंप करके 82% तक पहुंच जाएंगे इसका स्वदेशीकरण करने में। लेकिन बताया ये भी जा रहा है कि 90% तक हम लोग प्रोडक्शन के टाइम तक अचीव कर लेंगे। मैंने आपको कल की वीडियो में भी बताया था कि जब ये मास प्रोडक्शन में जाएगा 28-29 में, उस समय तक इसके अंदर इस्तेमाल किए गए सारे कंपोनेंट्स की मात्रा 90% तक पहुंच जाएगी, केवल एकमात्र इजेक्शन सीट ही बाकी रहेगी। तो भला इंजन का क्या लफड़ा है, इंजन कैसे क्या होगा? तो बताया जा रहा है कि ट्विस्ट यहीं पर है। दरअसल अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक से भारत की डील हुई है। ये डील हम लोग काफ़ी पहले करना चाहते थे। उन्हें कहा गया था कि देखिए आप हमारे साथ जॉइंट वेंचर कीजिए, इस इंजन को भारत में बनाइए, इसकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कीजिए, क्योंकि हम लोग भारी मात्रा में इन्हें खरीद रहे हैं, भारी मात्रा में इनका इस्तेमाल करना है। अभी तक हम लोग कई सारे जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन इस्तेमाल कर चुके हैं तेजस मार्क वन में। उसके बाद तेजस मार्क वन ए की बात की जाए तो इसमें भी बड़ी मात्रा में इस्तेमाल करेंगे। शुरुआती टेट बी एफ, शुरुआती एम का और तेजस मार्क टू, इनके अंदर भी हम लोग जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन इस्तेमाल करने वाले हैं। फिर जब ये इंजन अपनी लाइफ साइकिल पूरी कर पाएंगे उसके बाद इनका रिप्लेसमेंट वो भी इन्हीं से पूरा किया जाएगा। लेकिन इस बीच हो सकता था कि अमेरिका और भारत के बीच में सारा कुछ सामान्य न रहे, तो ऐसी परिस्थिति के लिए हम लोग पहले से प्रिपेयर होना चाहते थे और ये चाह रहे थे कि ठीक है अमेरिका अगर हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर देता है और भारत में इन्हें बनाने की तैयारी शुरू कर देता है तो इससे कई सारे प्रॉब्लम्स हमारी हल हो जाएगी। एक तो जब अमेरिका भारत में इंजन बनाएगा तो इसके लिए पूरा इकोसिस्टम डेवलप हो जाएगा भारत के अंदर ही, जो कि हमें हर हाल में चाहिए, फिलहाल हमारे पास नहीं है, या अगर है भी तो वो बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा लिमिटेड। इसी के साथ साथ टेक्नोलॉजी मिल जाती है, अगर फुल्ली ना भी मिले, थोड़ी बहुत भी मिल जाए, तो इन फ्यूचर अगर इसमें किसी तरह की कोई ट्रबल शूटिंग वगैरह करनी हो तो वो हम लोग बड़े इजीली कर लें। लेकिन अमेरिका और भारत के बीच में इसको लेकर कोई बात नहीं बनी थी अभी तक। लेकिन अब बताया जा रहा है कि इस तरह का एक एमओयू साइन हुआ है जिसके तहत जनरल इलेक्ट्रिक अब भारत में ही इनका मैन्युफैक्चरिंग करने वाली है और बताया ये भी जा रहा है कि 100% ToT करने वाली है, यानी इसकी टेक्नोलॉजी पूरी तरह से सौंपने वाली है, जो कि शायद बकवास चीज़ कह सकते हैं हम लोग। यहाँ पर वैसे ही कुछ होगा जैसा सू थर्टी एम के आई के साथ हुआ था।
भारत में लाइसेंस बेसिस पर इन्हें बनाया गया था। तो इस तरह की कोई चीज़ हो सकती है, या फिर आप पाकिस्तान के जेब सेवनटीन का भी एग्जांपल ले सकते हैं, वो है चाइना, चाइना ही बनाता है, चाइना ने किसी भी तरह की ToT नहीं की, लेकिन बस पाकिस्तान में असेंबल कर दिया और पाकिस्तान के यूट्यूबर्स अपने चैनल आर्ट में उसका फोटो लगाकर ये दर्शाते हैं कि इस फाइटर को हमने ही बनाया है और जिन साइंटिस्ट ने बनाया है उनके पास डिप्लोमा डिग्री वगैरह सारी कुछ चीज़ें हैं, हाफिज़ सईद के मदरसे से पास आउट हैं वो लोग। तो इस तरह की चीज़ें वो लोग कहते रहते हैं। तो ठीक इसी तरह का सिनेरियो भारत में होगा, लेकिन अच्छी बात यहाँ पर यह रहेगी कि हम लोग इनको लेकर काफ़ी ज़्यादा कुछ चीज़ें सीख पाएंगे। जैसा कि मैंने बताया, इन केस अगर किसी तरह की प्रॉब्लम्स आती है अमेरिका और भारत के बीच में, तो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर ना सही, लेकिन छोटी-मोटी जो प्रॉब्लम्स आएंगी इंजन को लेकर, वो लोग हम लोग घर पर ही सॉल्व कर पाएंगे। रिसेंटली आपने S U thirty M K I का मामला देखा, भारत को इसमें इन्हीं सब चीज़ों की वजह से इतनी ज़्यादा एक्सपर्टीज़ आ गई है कि डी आर डी ओ के द्वारा बनाए गए सभी हथियार हम इसके अंदर इंटीग्रेट कर रहे हैं। सुपर सुखोई प्रोग्राम जो कि हम लोग रशिया के साथ चलाने वाले थे, उसे ड्रॉप करके हमने इसके अपग्रेड की प्लानिंग की, इसको लेकर परियोजना चलाई जा रही है। इसके कई सारे सब सिस्टम्स बदले जा रहे हैं जो कि इंडिजिनसली बने हुए हैं, हमारे डी आर डी ओ ने तैयार किए हैं। इसके एवियोनिक्स से लेकर रडार सिस्टम से लेकर इसके मिशन कंप्यूटर वगैरह सारी कुछ चीज़ें हम लोग हमारे स्वदेशी चीज़ों से रिप्लेस कर रहे हैं। तो कहने का मतलब हम पूरा का पूरा सुखोई थर्टी एम के आई बना तो नहीं सकते, इतनी टेक्नोलॉजी हमें नहीं मिली है, लेकिन हमारे हाथ इतने साफ हो चुके हैं कि हम लोग इसको लेकर बहुत कुछ कर सकते हैं इन फ्यूचर। यहाँ तक कि भारत ने मलेशिया को भी ऑफर दिया था कि आप जो इसका मेंटेनेंस सर्विस वगैरह स्पेयर पार्ट्स वगैरह नहीं ले पा रहे रशिया से, क्योंकि सैंक्शंस लगे हुए हैं कई सारे रशिया के ऊपर, तो यहाँ पर हम आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं। दूसरी ओर कई सारी कंट्रीज जो कि सुखोई थर्टी एम के आई की यूज़र है, उनके सामने भी हमने ऑफर रखा है। तो ठीक इसी तरह की चीज़ें भारत के साथ इस इंजन को लेकर भी हो जाएगी, जी का F414। हालांकि इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि हम लोग जो 110 किलो न्यूटन का एक high thrust next generation engine बनाने वाले हैं स्पेशली एमका के लिए, वो डील अब नहीं की जाएगी, या फिर अमेरिका के साथ ये जो डील हुई है ये भी कुछ उसी तरह की डील है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक अलग मामला है, वो एक अलग मामला है। वहाँ पर हम लोग टोटल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और साथ ही I P R के लिए नेगोशिएशन कर रहे हैं। वहाँ पर हम लोग कम से कम छः बिलियन डॉलर्स खर्च करने वाले हैं। तो वो एक प्रोग्राम अलग ही होगा जिसके बाद हम लोग स्वतंत्र रूप से अपना खुद का एक नेक्स्ट जनरेशन इंजन बना पाएंगे। जब ज़रूरत होगी तब उसे अपग्रेड कर पाएंगे, उसका कोई भी पार्ट वगैरह हम लोग भारत में मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, क्योंकि उसकी सारी की सारी टेक्नोलॉजी हमारे पास आने वाली है। हम जब चाहें तब उसे किसी को भी बिना परमिशन के बेच सकते हैं, किसी थर्ड पार्टी फाइटर जेट में भी उसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें एकदम बिल्कुल अलग है, लेकिन यहाँ पर भी हमें बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलने वाला है। अमेरिका इस बात के लिए भी मान गया है कि वो भारत में मैन्युफैक्चर कर रहा है इंजन को, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत ज़्यादा बड़ी।
वैसे अमेरिका के भी इसके पीछे कई सारे स्वार्थ होंगे। हो सकता है कि इसके आड़ में वो कोई नई डील भारत के साथ करना चाहे, भारत के ऊपर थोड़ा सा दबाव बनाकर अपने F eighteen super hornet Bharat को बेचने के लिए प्रेशराइज करे। कहने का मतलब कहीं ना कहीं कोई चीज़ सेक्रीफाई हमें भी करनी पड़ेगी, जिस वजह से अमेरिका भी कर रहा है। लेकिन अंत में भारत का इसमें फायदा है, है एंड है, इसमें कोई दो मत नहीं है। अब देखने वाली बात रहेगी कि यहाँ पर कौन जॉइंट वेंचर करता है जनरल इलेक्ट्रिक के साथ, कोई हमारी सरकारी कंपनी होगी या प्राइवेट कंपनी होगी, ये समय बताएगा। लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ पर प्राइवेट कंपनी को मौका देना चाहिए ताकि ज़्यादातर इसका इकोसिस्टम भारत में वो डेवलप करने के लायक हो। इस पूरे मुद्दे पर आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।